जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग झारखंड JFWCE परीक्षा 2024 यानी कि Jharkhand field worker competitive exam 2024 का जो आपका एग्जाम कंडक्ट होने वाला है, ये आपका तीन पेपर में एग्जाम कंडक्ट होगा, ठीक है। पेपर वन, पेपर टू और पेपर थ्री, ठीक है। तो आज की इस वीडियो के माध्यम से हम लोग पेपर थ्री की तैयारी करने वाले हैं, जिसमें से दोस्तों सामान्य विज्ञान के कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे जो कि आपके एग्जाम्स के लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल साबित होंगे। और यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन बताए जाएंगे ये सभी क्वेश्चन आपके न्यू सिलेबस पर आधारित है, ठीक है। तो आपको देखना क्या है कि आप टॉप पच्चीस क्वेश्चन में से कितने ऐसे क्वेश्चन है जिसका आंसर आप सही सही कर पा रहे हैं। अपना स्कोर हर एक स्टूडेंट को ईमानदारी पूर्वक कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखना, ठीक है। बात करें दोस्तों पेपर वन का जो आपका एग्जाम होगा ये सिर्फ आपका क्वालिफाइंग पेपर होगा और पेपर टू और पेपर थ्री की तैयारी आपको जबरदस्त तरीके से करना है, क्योंकि पेपर टू और पेपर थ्री ही आपको इस एग्जाम में सिलेक्शन दिलाने वाला है, ठीक है। तो पेपर टू और पेपर थ्री की बात करें तो पेपर टू में पेपर थ्री का जो आपका एग्जाम होगा ये 120 मार्क्स का एग्जाम होने वाला है और पेपर वन टू का जो एग्जाम होगा ये 100 मार्क्स का एग्जाम होगा, ठीक है। 100 मार्क्स और 120 मार्क्स यानी कि 220 मार्क्स में सबसे ज़्यादा जिसका इस एग्जाम में नंबर आने वाला है उसी का सिलेक्शन होने वाला है, ठीक है। तो चलिए टाइम को वेस्ट न करते हुए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और पहला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया मेरे दोस्त कि हेली पुच्छल तारा कितने वर्षों बाद पुनः दिखाई देता है। दोस्तों ये हेली पुच्छल तारा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये लगभग कितने वर्षों बाद दिखाई देता है? सोलह वर्ष, छब्बीस वर्ष, चौवन वर्ष या फिर छिहत्तर वर्ष। तो हेली पुच्छल तारा जो दोस्तों ये छिहत्तर वर्ष बाद दिखाई देता है, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि हेली पुच्छल तारा जो है ये आखिरी बार कब दिखाई दिया था, ठीक है। तो ये आखिरी बार आपसे पूछा जाए तो ये दिखाई दिया था कब, लास्ट टाइम जो दिखाई दिया था ये उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में दिखाई दिया था, ठीक है। और अब अगला बार जो दिखाई देगा मेरे दोस्त नेक्स्ट टाइम ये कब दिखाई देगा, तो दो हज़ार बासठ में, ठीक है। दो हज़ार बासठ में ये जो हेली पुच्छल तारा है ये दिखाई देगा। तो यहाँ से ये तीनों क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप सभी लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि ग्रीन हाउस किस पदार्थ का बना होता है। दोस्तों जो ग्रीन हाउस है ये कौन सा पदार्थ का बना होता है, लकड़ी, ईंट व सीमेंट, कांच या फिर लोहा। तो सही आंसर हो जाएगा कांच का। जी हाँ दोस्तों, ये जो ग्रीन हाउस है ये कांच का बना होता है। बहुत सारे स्टूडेंट को यहाँ पे कंफ्यूजन होगा, चाहे तो आप गूगल में भी सर्च कर सकते हैं कि जो ग्रीन हाउस है ये किससे बना होता है, तो कांच से, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा विटामिन दूध में नहीं पाया जाता। दोस्तों इनमें से कौन सा विटामिन है जो कि दूध में नहीं पाया जाता, ठीक है। तो विटामिन ए की बात करें या फिर विटामिन सी, विटामिन डी या फिर विटामिन बी। तो दोस्तों विटामिन सी जो है ये आप सभी को पता होगा कि विटामिन सी जो है ये हमेशा खट्टे चीजों में पाया जाता है, ठीक है। जैसे कि नींबू, आंवला, इसमें सबसे अधिक विटामिन सी पाया जाता है। और ये जो दूध है जो कि खट्टा नहीं होता, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी राइट आंसर हो जाएगा, जो कि विटामिन सी जो है जो कि दूध में नहीं पाया जाता, ठीक है। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि सबसे अधिक विटामिन सी किसमें पाया जाता है, तो आंवला में, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट क्वेश्चन को इस क्वेश्चन को गलत करके आते हैं एग्जाम में कि मानव शरीर में कितने क्रोमोसोम होते हैं। दोस्तों ये मानव शरीर में यहाँ पे क्वेश्चन पूछने का तरीका कई बार हो सकता है, अलग अलग होता है, ठीक है। मानव शरीर में टोटल क्रोमोसोम की संख्या यदि आपसे पूछा जाए तो छियालीस राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और यदि आपसे पूछा जाए कि मानव शरीर में टोटल कितने क्रोमोसोम के जोड़े होते हैं तो उस समय राइट आंसर होगा तेईस, यानी तेईस दूनी छियालीस क्रोमोसोम होते हैं। और जोड़ा की बात करें तो तेईस, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूर्य का प्रकाश किस प्रक्रिया से पृथ्वी पर पहुंचती है? दोस्तों ये सूर्य का जो प्रकाश है जो कि पृथ्वी पर आने में आठ मिनट का समय लग, लगता है, ठीक है। तो ये किस प्रक्रिया के द्वारा पृथ्वी पर पहुंचता है, यही क्वेश्चन में पूछा गया। चालन द्वारा, संवहन द्वारा, विकिरण द्वारा या फिर विसरण के द्वारा, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी, विकिरण के द्वारा दोस्तों सूर्य का जो लाइट है ये पृथ्वी पर पहुंचता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा। और यदि आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए कि सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी, ठीक है, यानी कि पृथ्वी से सूर्य की दूरी कितनी, तो लगभग पंद्रह करोड़ किलोमीटर जो कि पृथ्वी से सूर्य की दूरी है, ठीक है। और वही चंद्रमा का पूछा जाए कि चंद्रमा का दूरी कितना है, तो तीन लाख चौरासी हजार सात सौ तिरासी किलोमीटर, ठीक है। सॉरी दोस्तों, इसका शायद तीन लाख चौरासी हजार कुछ किलोमीटर है, तो ये चंद्रमा का दूरी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि शून्य का आविष्कार किसने किया था? दोस्तों ये शून्य का आविष्कार है ये इनमें से कौन सा देशवासियों के द्वारा किया गया? भारतीयों के द्वारा, मिस्रवासियों के द्वारा या फिर यूनानियों के द्वारा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो शून्य का आविष्कार है दोस्तों ये भारतीयों के द्वारा किया गया। लेकिन दोस्तों शून्य का खोज कौन किया, इसका आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा, ठीक है। बहुत ज्यादा आसान क्वेश्चन है कि शून्य का आविष्कार किसने किया, ठीक है। मैं देखना चाहता हूँ कितने ऐसे स्टूडेंट है जो कि इस क्वेश्चन का सही आंसर जान पाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कच्चे फलों को पकाने में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? दोस्तों ये जो कच्चे फल है इसको पकाने में इनमें से कौन सा गैस है जिसका प्रयोग किया जाता है? ईथेन का, ऑक्सीजन का या फिर एसिटिलीन का या फिर मीथेन का। तो ये जो कच्चे जो फल होते हैं इसको पकाने में जो किया जाता है ये प्रयोग किया जाता है एसिटिलीन नामक गैस का, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हल्दी पौधे के कोष किस भाग से प्राप्त होता है? दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंटिंग हो गया कि हल्दी जो है ये पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है। तो हल्दी की बात करें तो ये कौन सा भाग से प्राप्त होता है? जड़ से, तना से, फल से या फिर बीज से। तो बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे सोच रहे होंगे कि ये जो हल्दी है ये जड़ से प्राप्त होता है, लेकिन दोस्तों राइट आंसर जो हो जाएगा ये हल्दी जो है ये किससे प्राप्त प्राप्त होता है? तो तना से, ठीक है। यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि दक्षिणी गंगोत्री कहाँ स्थित है? दोस्तों ये जो दक्षिणी गंगोत्री है इनमें से कहाँ पर स्थित है? तमिलनाडु, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, हिमालय की तराई या फिर अंटार्कटिका में। तो दक्षिणी गंगोत्री की बात करें तो ये अंटार्कटिका में स्थित है। ऑप्शन डी लॉक हो जाएगा इस क्वेश्चन का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि ओजोन परत की, ओजोन की परत, जी हाँ दोस्तों ओजोन की परत किस रसायन से मुख्यतः नष्ट हो रही है? दोस्तों ओजोन परत जो है ये हमारे सूर्य से जो पराबैंगनी किरणें होती है उसे पृथ्वी पर नहीं पहुंच, पहुंचने देती, ठीक है। तो ये जो ओजोन परत है इनमें से किसके कारण जो है दोस्तों ये नष्ट होते जा रहा है? तो सी एफ सी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण दोस्तों ओजोन परत का जो है ये क्षय होते जा रहा है। ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। दोस्तों ये आंख होता है इसके कौन सा भाग पर ये जो वस्तु होता है उसका प्रतिबिंब बनता है? तारा, कॉर्निया, आइरिस या फिर दृष्टिपटल। तो सही आंसर हो जाएगा दृष्टिपटल। जी हाँ दोस्तों दृष्टिपटल को दोस्तों जिसे रेटिना भी कहा जाता है, यहीं पर आंख का, आंख के जो आंख के भाग होते हैं वहीं पर जितने भी जो प्रतिबिंब बनता है ये दृष्टिपटल पर भी दृष्टिपटल पर ही बनता है, ठीक है। यानी कि option number D right answer हो जाएगा। और ये जो कॉर्निया दोस्तों इसका क्या किया जाता है, तो आप लोग बहुत बार सुने होंगे कि नेत्रदान किया जाता है, ठीक है। तो नेत्रदान में दोस्तों ये कॉर्निया का ही दान किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि सूर्य मुख्यतः बना है। दोस्तों ये जो सूर्य है ये किससे बना है? तो हाइड्रोजन से, ठीक है। यानी कि option number C right answer होगा हाइड्रोजन।
अगला क्वेश्चन है कि टेलीविजन का आविष्कारक कौन थे? दोस्तों जो टेलीविजन है इसके आविष्कारक की बात करें तो किसने टेलीविजन का खोज किया है? तो टेलीविजन की बात करें तो जे एल बेयर्ड, जी हाँ दोस्तों जे एल बेयर्ड, बेयर्ड ने टेलीविजन का खोज किया। ग्राहम बेल की बात करें कि जो ग्राहम बेल है इन्होंने क्या चीज का खोज किया? तो टेलीफोन, जी हाँ दोस्तों टेलीफोन का खोज किसने किया? तो ग्राहम बेल ने, ठीक है। और वही एडिसन की बात करें, थॉमस अल्वा एडिसन जो है इन्होंने बल्ब का आविष्कार किया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि इंद्रधनुष कैसे बनता है? दोस्तों आप लोग हमेशा देखते होंगे कि ये जो बरसात के दिन में, वर्षा के दिनों में इंद्रधनुष बनते हैं, तो किस कारण से बनते हैं, कैसे बनते हैं? प्रकाश के परावर्तन से, प्रकाश के अपवर्तन से, अपवर्तन एवं प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन से, या फिर प्रकाश के वर्ण विक्षेपण से। तो ये जो इंद्रधनुष बनता है दोस्तों, दोस्तों जिसमें सात कलर होता है, ये बनता है प्रकाश एवं अपवर्तन एवं प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन से, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विद्युत बल्ब का तंतु किस धातु का बना होता है? दोस्तों ये विद्युत बल्ब होते हैं, यहाँ पे जो जलता है दोस्तों ये तंतु, ये कौन सा धातु का बना होता है? तांबा, लोहा, एल्युमिनियम या फिर टंगस्टन। तो आप सभी को पता होगा कि विद्युत बल्ब जिसका खोज थॉमस अल्वा एडिसन ने किया था और इसका जो तंतु है दोस्तों ये टंगस्टन का बना होता है, ठीक है, यानी कि option number D right answer हो जाएगा। और ये जो टंगस्टन है इसका जो गलनांक है ये काफी ज्यादा उच्च होता है। अगला क्वेश्चन है कि सौर ऊर्जा का स्रोत है। दोस्तों जो सौर ऊर्जा है ये किससे प्राप्त होता है, ठीक है, नाभिकीय विखंडन से, नाभिकीय संलयन से, सूर्य में कोयला का जल जलना से, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो नाभिकीय सौर ऊर्जा की बात करें तो ये किससे प्राप्त होता है? तो नाभिकीय संलयन के द्वारा, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंसुलिन कहाँ से स्रावित होता है? यकृत से, अग्नाशय से, प्लीहा से या फिर थायराइड से। तो इंसुलिन की बात करें, जी हाँ दोस्तों इंसुलिन की बात करें तो इसका स्रावन जो होता है, ये जो स्रावित होता है ये कहाँ से होता है? तो अग्नाशय से, यानी कि ऑप्शन नंबर बी लॉक हो जाएगा। हर एक student option number B right answer करेंगे, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन बताए जा रहे हैं मैं बार बार आपको बता दूं कि सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड हैं, इसलिए आप लोग हर एक प्रश्न को अच्छी प्रकार से याद कर लीजिएगा क्योंकि सारे क्वेश्चन बार बार एग्जामों में रिपीट हो रहे हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि पीलिया रोग किस अंग से स्रावण संक्रमण के कारण होता है? दोस्तों जो पीलिया रोग है ये कौन सा अंग के संक्रमण के कारण होता है? बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी, तो राइट आंसर होगा यकृत, ठीक है, option number B right answer हो जाएगा। यकृत के संक्रमण के कारण ये पीलिया रोग हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेडियो के आविष्कारक कौन है? दोस्तों रेडियो जो है इसके आविष्कारक कौन है? एडिसन, ग्राहम बेल या फिर जी मार्कोनी। तो एडिसन जो दोस्तों थॉमस अल्वा एडिसन, इन्होंने बल्ब का आविष्कार किया था। ग्राहम बेल की बात करें तो ग्राहम बेल जो है इन्होंने क्या चीज का खोज किया था? तो ये जो ग्राहम बेल है दोस्तों ये जो टेलीफोन का खोज किया था, मोबाइल का, और ये जो जी मार्कोनी है इन्होंने रेडियो का खोज किया है, ठीक है, यानी कि option number C right answer होगा जी मार्कोनी। अगला क्वेश्चन है कि मानव शरीर का कौन सा अंग निमोनिया से प्रभावित होता है? दोस्तों ये मानव शरीर का इनमें से कौन सा अंग है जो कि निमोनिया से प्रभावित होता है? मस्तिष्क, हृदय, फेफड़ा या फिर किडनी। तो मानव शरीर का इनमें से कौन सा अंग है जो कि निमोनिया से प्रभावित होता है? तो ये है फेफड़ा। जी हाँ दोस्तों फेफड़ा जो है ये निमोनिया से काफी ज्यादा प्रभावित होता है। ऑप्शन यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आप सभी लोग देखते होंगे कि जो निमोनिया ये हमेशा जो जो भी बच्चे जन्म लेते हैं उनमें देखने को मिलता है, तो यहाँ पे ये जो फेफड़ा से होता है जो कि प्रभावित होता है, आप सभी को पता होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सावित्रिक, ये जो सावित्रिक रक्तदाता समूह कौन सा है? तो दोस्तों सावित्रिक रक्तदाता समूह की बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी ओ समूह, ठीक है, ब्लड ओ सॉरी ओ जो समूह है जो है जो कि सावित्रिक रक्तदाता समूह है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि हैजा के टीका की खोज किसने की थी? दोस्तों जो हैजा के टीका है इसकी खोज की बात करें तो किसके द्वारा हैजा के टीका का खोज किया गया? तो इसका खोज जो है ये जोसेफ लिस्टर ने किया, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर होगा, जोसेफ लिस्टर। अगला क्वेश्चन है कि विषाणु यानी वायरस क्या है? दोस्तों ये जो विषाणु है जो कि एक प्रकार का वायरस होता है, ये क्या है? यह एक कोशिकीय है, अकोशिकीय है, एक कोशिकीय है या फिर बहुकोशिकीय है। तो विषाणु की बात करें तो ये क्या है? तो यह एक अकोशिकीय है, ठीक है, यानी कि option number B right answer हो जाएगा। कोशिका की बात करें कि जो कोशिका इसका खोज किसने किया तो सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में, जी हाँ दोस्तों सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में रॉबर्ट हुक ने कोशिका का खोज किया था। अगला क्वेश्चन है कि मांसपेशियों में किस अम्ल का एकत्रित होने से थकावट आती है? दोस्तों जो मांसपेशियों में इनमें से कौन सा अम्ल जो है जो कि एकत्रित हो जाएगा तब थकावट आने लगती है, तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे 49 का ऑप्शन नंबर ये लैक्टिक अम्ल, ठीक है, ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया मेरे दोस्त कि टमाटर के सॉस में कौन सा अम्ल पाया जाता है? दोस्तों इनमें से जो टमाटर है इसका जो सॉस बनाया जाता है उसमें कौन सा अम्ल पाया जाता है? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो राइट आंसर हो जाएगा एसिटिक अम्ल। जी हाँ दोस्तों टमाटर के सॉस में जो है वो एसिटिक अम्ल पाया जाता है। और टमाटर की बात करें टमाटर में कौन सा अम्ल पाया जाता है तो ऑक्जेलिक अम्ल, ये भी आपको याद रखना, ठीक है। टमाटर का सॉस पूछा जाए तो एसिटिक अम्ल और टमाटर पूछा जाए तो ऑक्जेलिक अम्ल। अगला क्वेश्चन है कि एक जीवाणु में क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है? दोस्तों कोई भी जीवाणु है उसमें क्रोमोसोम की संख्या की बात करें तो टोटल कितने क्रोमोसोम होते हैं? तो एक क्रोमोसोम होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि मेढक में निम्नलिखित में से किस प्रकार का निषेचन होता है? दोस्तों ये जो मेढक है इसमें किस प्रकार का निषेचन होता है? तो मेढक की बात करें तो मेढक में जो निषेचन होता है ये किस प्रकार का निषेचन होता है? तो ये होता है बाह्य निषेचन, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर हो जाएगा, बाह्य निषेचन होता है। अगला क्वेश्चन है कि भ्रूण को भोजन किस माध्यम से प्राप्त होता है? दोस्तों ये भ्रूण को भोजन है ये इनमें से कौन से माध्यम के द्वारा प्राप्त होता है? माता की धमनियों से, गर्भाशय द्वारा, गर्भनाल द्वारा या फिर एमनियोटिक सेक के द्वारा। तो 53 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गर्भनाल द्वारा ये जो भ्रूण को भोजन प्राप्त होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि रक्त में बिलीरुबिन, जी हाँ दोस्तों रक्त में बिलीरुबिन बढ़ जाने से क्या होता है? दोस्तों यदि रक्त में जो बिलीरुबिन है ये बढ़ जाएगा तो क्या होगा? तो दोस्तों जॉन्डिस हो जाएगा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन जो कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्त कि निम्न में से किसे जुड़वा खनिज कहा जाता है? दोस्तों ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इनमें से किसे है जो कि जिसे जुड़वा खनिज कहा जाता है? सोना, चांदी, सीसा, जस्ता, तांबा, टीन या फिर लोहा, कोयला। तो जुड़वा खनिज की बात करें तो जुड़वा खनिज जो कहा जाता है ये सीसा और जस्ता को है जो कि जुड़वा खनिज कहा जाता है, यानी कि option number B right answer हो जाएगा, सीसा और जस्ता, ठीक है। तो सीसा का जो होता है दोस्तों ये पीबी होता है, ठीक है, कई बार पीबी लिखा हुआ रहेगा, और जिंक का होता है जेड एन, ठीक है, ये तो ये भी ऑप्शन में रहेगा, तो ये भी राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। और दोस्तों यदि इसी तरह और भी आप जीके जीएस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जानना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मेरे दोस्त इस चैनल के माध्यम से मैं सिर्फ उन्हीं सभी क्वेश्चन को कवर कराता हूं जो कि आपके एग्जाम्स में, जो कि गवर्नमेंट एग्जाम के जितने भी एग्जाम्स होते हैं वहां पर बार बार पूछे गए और बार बार रिपीट हो रहे हैं, उन्हीं सभी क्वेश्चन को कवर कराता हूँ, ठीक है। और यदि आप पार्ट वन का वीडियो नहीं देखे तो मैं लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, प्लीज आप उस वीडियो को देख ले, क्योंकि दोस्तों वहां पर भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर कराए गए जो कि एग्जामों में बार बार रिपीट हुए, ठीक है। तो जिन लोगों ने नहीं किया प्लीज कर ले और चैनल को सब्सक्राइब कर लिए तो।